Hello friends, I am Chandna and welcome to my channel Oureducation. तो इस साल NEET Postponed हो गया है। काफ़ी लोगों की यही डाउट है कि इस साल नीट होगा या नहीं होगा। बच्चे नहीं चाहते कि इस साल NEET एग्ज़ाम कंडक्ट किया जाए क्योंकि कोरोना का टाइम है और कोई भी अपने लाइफ के साथ रिस्क नहीं लेना चाहता है। सबको कोरोना का डर है, ना ही अब तक वैक्सीन आई है, ना ही कुछ सही से ख़त्म हो पाया है, तो सब बहुत ज़्यादा परेशान है इस बात को लेकर और सब यही चाहते हैं कि अभी नीट ना हो। पर एक बात बताओ, अगर अभी नीट नहीं हुई तो आपको पता है इससे आपके एकेडमिक पे कितना इफेक्ट पड़ने वाला है? तो आज के वीडियो में हमारा डिस्कशन का मुद्दा यही रहेगा कि NEET एग्जाम पोस्टपोन होगा या नहीं होगा, और अगर पोस्टपोन होगा तो कब तक होना चाहिए, और अगर ये गवर्नमेंट ये एग्ज़ाम करवा रही है, वो पोस्टपोन नहीं करना चाह रही, तो इसके पीछे उनका क्या रीज़न हो सकता है। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है सभी के लिए, तो वीडियो पूरा ज़रूर देखना। तो इस साल इस कोविड नाइन्टीन की वजह से पूरे दुनिया में सब कुछ डाउन हो गया है, इकोनॉमिक्स से लेकर एजुकेशन सेक्टर सब कुछ एक डाउनफॉल फेस कर रहा है। पर इस टाइम में गवर्नमेंट के लिए भी कोई और सॉल्यूशन नहीं है। वो ये सोच रहे हैं कि आखिर कब तक ये सब रोक कर रखा जाए। अगर ये रोक कर रखा गया तो फिर आपका ये ईयर ज़ीरो एकेडमिक ईयर बन जाएगा। पर ये भी सही है कि ना ही कोरोना की अब तक कोई वैक्सीन आ पाई है, पर फिर भी गवर्नमेंट ने धीरे धीरे डिसीजन लिया है कि सब कुछ चलाने का। ट्रेन चल गई है, मेट्रो भी चलने वाली है, होटल, जिम, मॉल सब कुछ खुलने का धीरे धीरे डिसीजन लिया जा रहा है। जैसा कि नरेंद्र मोदी ने अपने स्पीच में कहा था, जान भी जहान भी, तो उसके अकॉर्डिंग वो ये काम कर रहे हैं कि हमें अपने काम को भी कंटिन्यू रखना चाहिए अपने इस सिचुएशन के साथ साथ। इसकी वजह से हमें अपने ग्रोथ को डाउन नहीं करना चाहिए। पर काफ़ी बच्चे ट्वीट करके अपनी इंफॉर्मेशन दे रहे हैं और काफ़ी बच्चे यही चाह रहे हैं कि NEET एग्ज़ाम इस साल के लिए पोस्टपोन हो जाए। पर गवर्नमेंट को ऐसा लगता है कि काफ़ी बच्चे इस एग्ज़ाम को देने के लिए रेडी भी हैं, जो कि इसके लिए आवाज़ नहीं उठा रहे कि एग्ज़ाम पोस्टपोन किया जाए। तो उनके अकॉर्डिंग गवर्नमेंट ने यह एनालाइज किया है कि काफ़ी बच्चे चाहते हैं कि एग्ज़ाम हो जाए और उनका एकेडमिक ईयर बर्बाद ना जाए, क्योंकि आप देख ही सकते हो अभी अगर इस साल कॉलेज खाली रह जाएगा तो फिर नेक्स्ट ईयर नेक्स्ट ईयर जब उसके बाद ऑक्यूपेंसी निकलेगी तो फिर डबल ऑक्यूपेंसी के लिए कॉलेज के पास जगह नहीं होगा, उतनी फैसिलिटी नहीं है, उतनी इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, उतने फैकल्टी कहाँ से आएंगे, उतने हॉस्टल कहाँ से प्रोवाइड किए जाएंगे कि डबल ऑक्यूपेंसी दी जाए। इसके लिए अब तक रेडी नहीं है हमारा एजुकेशन सेक्टर, हमारे कॉलेज कुछ भी रेडी नहीं है।
तो इसलिए गवर्नमेंट चाहता है कि अगर ये एग्ज़ाम अभी कंडक्ट हो गया तो उसके बाद फिर नवंबर से वो अपना सेशन स्टार्ट कर सकता है और उसके बाद जल्द ही उसका सेशन अगस्त तक वो कंप्लीट हो जाएगा। इसलिए गवर्नमेंट ने ये डिसीज़न लिया है कि एग्ज़ाम अभी करवाया जाए, नहीं तो फिर अगर ये एग्ज़ाम दिसंबर तक पोस्टपोन होगा तो फिर बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। और ये नवंबर अक्टूबर में तो हो नहीं सकता क्योंकि इस टाइम फेस्टिवल के सीज़न होते हैं और हर जगह छुट्टी दी जाती है। तो अगर आप बात करो बिहार झारखंड की, तो वहाँ पे तो मेनली सारे फेस्टिवल्स और नवंबर में मनाए जाते हैं, छठ पूजा ये वगैरह सब होते हैं, तो ये सब बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो कोई भी टीचर इस टाइम पे वहाँ जाकर के एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं करवाएगा, स्टेट भी इसके लिए रेडी नहीं होगी, तो इस टाइम पे तो एग्ज़ाम हो ही नहीं सकता, इसका कोई ऑप्शन ही नहीं है। अब बच गया दिसंबर, और अगर दिसंबर में एग्ज़ाम हुआ तो फिर आपका सेशन कब स्टार्ट होगा? जनवरी में, जो कि बहुत लेट हो जाएगा। और उसके बाद फिर न्यू सेशन आने का टाइम आ जाएगा और फिर वो भी बच्चे आ जाएंगे, तो डबल ऑक्यूपेंसी बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी कॉलेज के लिए, क्योंकि उतनी इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, उतनी फैसिलिटी नहीं है, उतनी फैकल्टी नहीं है, उतनी हॉस्टल्स नहीं है, तो ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम बन जाएगा। तो जो लोग आप लोग एग्ज़ाम नहीं देना चाहते हो वो लोग अपने घर में बैठ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर जो एग्ज़ाम देना चाह रहे हैं उन्हें देने दो, क्योंकि अब कोई फ़ायदा नहीं है इसके लिए ये करके, क्योंकि अब कोरोना हो ही गया है। बट अगर आप सेफ्टी रखोगे, वन हैंड डिस्टेंस रखो, मास्क लगाओ, सैनिटाइज़र यूज़ करो, तो कुछ भी नहीं होने वाला, आपको कुछ भी नहीं। आप बस अपनी सेफ्टी मेंटेन करो। कोरोना कहाँ से होता है? आप जब अपना हाथ फेस पे रखोगे तभी कोरोना होगा, ऐसे नहीं होने वाला। तो आपको अपना सेफ्टी देखना है, अपने अकॉर्डिंग सोचना है, और इस तरह से आप अगर कर रहे हो तो चलो आपके एंगल से सही है, पर जिसे नहीं करना है, जिसे एग्ज़ाम नहीं देना है, तो वो अपने घर में आराम से बैठ सकते हैं, अपनी प्रिपरेशन नेक्स्ट साल के लिए कर सकते हैं। पर इस ईयर अगर एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं किया गया तो ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम खड़ा हो जाएगा, बहुत बड़ा प्रॉब्लम। ये ईयर ज़ीरो एकेडमिक ईयर बन जाएगा, जिससे कि आपको फिर कोई बेनिफिट नहीं होने वाला है। वो डबल ऑक्यूपेंसी वो अफोर्ड कर ही नहीं सकता, कोई भी कॉलेज अफोर्ड नहीं कर सकता, क्योंकि उतनी फैसिलिटीज़ नहीं है, अभी तक उतनी फैसिलिटीज़ नहीं है, तो ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम बन जाए। ऑलरेडी ये एग्ज़ाम बहुत बार पोस्टपोन हो चुका है और अब ये फाइनली थर्टीन सितंबर को होने वाला है और ये शायद हो ही जाना चाहिए तो ही बेटर रहेगा। जिसे देना एग्ज़ाम वो आप दे लो, नहीं तो फिर आप लोग एक साल वेट करके आप अपने नेक्स्ट ईयर में जा सकते हो, नेक्स्ट ईयर में आप एग्ज़ाम दे देना। पर जिन्हें देना है उन्हें देने दो, क्योंकि मैक्सिमम बच्चों ने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लिया and they are ready to give exams. Government के अकॉर्डिंग उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में बताया था कि बहुत बच्चे रेडी हैं ये एग्ज़ाम देने के लिए और उनके पेरेंट्स भी रेडी हैं ये एग्ज़ाम दिलवाने के लिए, क्योंकि अब ये सिचुएशन आ गया तो इसे हमें फेस करना होगा और इसके साथ साथ हमें अपना भी ग्रोथ देखना होगा।
ठीक है। तो अगर ये एग्ज़ाम Postponed हो गया फिर सारे एग्ज़ाम के लिए यही चीज़ बोला जाएगा कि ये भी Postpone कर दो, वो भी Postpone कर दो। तो ये सब गवर्नमेंट के हाथ में नहीं होता कि इतना सब कुछ Postpone कर दिया जाए, फिर तो बहुत ही डाउनफॉल हो जाएगा Education के सेक्टर में। तो इसलिए गवर्नमेंट का ये डिसीज़न सही है कि एग्ज़ाम अभी कंडक्ट करवा देना चाहिए। अब आपकी क्या इस पे डिसीज़न है, आपकी क्या एडवाइस है, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ, ताकि हमें भी पता चले कि आखिर बच्चे क्या चाह रहे हैं और गवर्नमेंट को भी पता चले कि बच्चे क्या चाह रहे हैं, वो क्या चाहते हैं एग्ज़ाम कंडक्ट हो या नहीं हो। मैंने आपको सारे फैक्ट्स बातें बताई है कि आखिर एग्ज़ाम क्यों नहीं कंडक्ट होना चाहिए, और I hope कि आपको ये चीज़ सही लगा होगा। सही लगा हो तो एक लाइक ज़रूर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते जाना, क्योंकि हम गवर्नमेंट एग्जाम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियोस आपके लिए लाते रहते हैं।